हाय स्टूडेंट, मैं Sundarpal Barod, assistant professor in botany, government college Nohar. हमने इससे पहले के वीडियो के अंदर एंजियोस्पर्म प्लांट के अंदर जनन के बारे में बहुत चर्चा की और आज का जो टॉपिक है वो है एंजियोस्पर्म प्लांट के अंदर निषेचन। निषेचन से पहले जो भी प्लांट्स के अंदर जो प्रोसेस होती है उसके बारे में जितने भी वीडियो थे वो इससे पहले डाले जा चुके हैं, आप उनको देखिए। आज जो है हम एंजियोस्पर्म के अंदर निषेचन के बारे में पढ़ेंगे। एंजियोस्पर्म के अंदर जो निषेचन जो है उसके बारे में सर्वप्रथम जो है जो खोज जो है वो स्ट्रासबर्गर नामक वैज्ञानिक था उसने की थी। और एंजियोस्पर्म के अंदर जो निषेचन है वो अनेक स्टेप में होता है। निषेचन जो है वो Frtilization है वो अनेक स्टेप में होता है, अनेक स्टेप में उसके, जैसे पोलन ग्रेन्स हैं उनका जर्मिनेशन, फिर पोलन ट्यूब का ओव्यूल में एंटर होना और फिर पोलन ट्यूब का एम्ब्रियो सेक के अंदर एंटर होना, यानी कि तीन स्टेप में प्रक्रिया होती है। परागकणों का अंकुरण होगा, वर्तिकाग्र पर जब परागण की क्रिया हो जाएगी, वर्तिकाग्र पर पहुंच जाएंगे तो उसका अंकुरण होगा, फिर परागनलिका का बीजांड में प्रवेश होगा और परागनलिका का भ्रूण के अंदर प्रवेश होगा। इन तीनों स्टेपों को हम लगातार पढ़ेंगे। सबसे पहला जो है परागकणों का अंकुरणन। आपकी स्क्रीन पे जो डायग्राम दिखाई दे रहा है उसके अंदर ऊपरी ऊपर दिखाई दे रहा है स्टिग्मा वर्तिकाग्र। तो एंजियोस्पर्म के अंदर क्या होता है, परागण के पश्चात वर्तिकाग्र के ऊपर जो परागकण है वो जल तथा शर्करा युक्त पदार्थों को अवशोषित करते हैं और जल तथा शर्करा युक्त पदार्थों को अवशोषित करके ये परागकण पोलन ग्रेन पराग नलिका का निर्माण करते हैं, पोलन ट्यूब का निर्माण करते हैं, जिसके शीर्ष पर एक तो होती है वेजिटेटिव सेल तथा उसके पीछे जो है वो दो होते हैं अचल नर युग्मक या नॉन मोसाइल हम बोल सकते हैं मेल गैमेट्स। बड़ा करके डायग्राम दिखाएं तो इसमें पोलन ग्रेन है वो उनमें जर्मिनेशन हुआ, जर्मिनेशन होने के बाद क्या हो गया, पोलन ट्यूब बन गई। आगे जो दिखाई दे रहा है वो वेजिटेटिव सेल वाला न्यूक्लियस दिखाई दे रहा है, पीछे जो दो ग्रीन कलर के छोटे दिखाई दे रहे हैं वो क्या है, मेल गैमेट्स हैं। परागनलिका शीर्ष वृद्धि करती है, शीर्षस्थ वृद्धि करती है और यदि अनुकूलन की बात करें तो 20 से 30 डिग्री जो टेम्परेचर है वो इसके लिए अच्छा रहता है। और अन्य यदि एलिमेंट्स या तत्वों की बात करें तो बोरोन है, कैल्शियम है, मैग्नीशियम इसके लिए जरूरी है। और परागनलिका जो है वो रसायनोवर्तन गति प्रदर्शित करती है और अधिकांश जो एंजियोस्पर्म के अंदर जो पोलन ट्यूब है वो एक ही बनती है, इसलिए इस कंडीशन को बोलते हैं मोनोसाइफोनस कंडीशन। कुछ प्लांट्स ऐसे हैं जैसे मालवेसी और कुकुरबिटेसी फैमिली के, उनमें एक से अधिक जो है पोलन ट्यूब्स बन सकती हैं।
तो एक से अधिक यदि पोलन ट्यूब जिनमें बनेंगे उसे हम क्या कह देंगे, पॉलीसाइफोनस कंडीशन। तो मोनोसाइफोनस या पॉलीसाइफोनस है, ये डिपेंड किस पे है, पोलन ट्यूब की संख्या पर। अब दूसरा, पराग नलिका का बीजांड में प्रवेश। तो पराग नलिका जो है वो बीजांड में प्रवेश कैसे करती है? पराग नलिका बीजांड में तीन तरह से प्रवेश कर सकती है। आपके डायग्राम जो है स्क्रीन पे उसमें दिखाया गया है ए, बी और सी। ए, बी और सी, इसमें देखो पराग नलिका को डॉटेड में दिखाया गया है कि एक तो ए जो है उस तरह से जाए, एक बी जो है वो वहां से जाए और एक सी जो है उस तरह से जाए, यानी कि पराग नलिका ओव्यूल के अंदर एंटर कैसे करेगी। तो पहला जो प्रकार है उसके अंदर तो जो ए दिखाई दे रहा है उसके प्रकार को हम बोलते हैं पोरोगेमी। उसे क्या बोलते हैं? पोरोगेमी या अंडद्वारीय या बीजांड द्वारीय प्रवेश बोलते हैं। तो इसमें क्या होता है कि जो पोलन ट्यूब है वो बीजांड द्वार जो होता है उससे ही प्रवेश करती है, उसको हम क्या बोलेंगे? पोरोगेमी कहा जाता है। और जो बी कंडीशन है वो यदि पराग नलिका चिलेजा वाले भाग जो हैं उससे यदि प्रवेश करे, निभाग जिसको बोलते हैं, उससे प्रवेश करे तो उसको हम क्या बोलेंगे? चिलेजोगेमी बोलते हैं, निभागीय प्रवेश। और जो सी जो दिखाई दे रहा है इसके अंदर जब जो पराग नलिका पोलन ट्यूब है वो ओव्यूल के अंदर चिलेजा तथा आइलम के बीच कहीं से भी इंटेग्यूमेंट जो है उसको तोड़ करके, यानी कि अध्यावरण को यदि तोड़ करके प्रवेश करती है तो उसको हमें अध्यावरणीय प्रवेश या हमें मीजोगेमी बोलते हैं। तो तीन तरह से प्रवेश कर सकती है पराग नलिका, पोरोगेमी, चेलेजोगेमी और मीजोगेमी। माइक्रोपाइल वाले भाग से जाए तो पोरोगेमी, चिलेजा वाले भाग से जाए, जाए जैसे बी में तो चेलेजोगेमी, और इंटेग्यूमेंट को तोड़ करके यदि जाए तो उसको हम क्या बोल देंगे? मीजोगेमी। तो तीन तरह से प्रवेश ये कर सकती है। तीसरा जो स्टेप है वो है पराग नलिका का भ्रूणकोश के अंदर प्रवेश। अब पराग नलिका जो है ये पहले तो ओव्यूल में तो चली गई, लेकिन ओव्यूल के बाद अंदर की तरफ जो ये भाग दिखाई दे रहा है रेड कलर का, जिसके अंदर एंटीपोडल सेल, सहायक कोशिकाएं, बीच के अंदर जो है सेंट्रल सेल जिसके अंदर टू एन न्यूक्लियस होता है, ये जो बीच वाला जो भाग है उसको हम बोलते हैं भ्रूणकोश या एम्ब्रियो सेक। तो पराग नलिका का भ्रूणकोश में प्रवेश कैसे होता है? तो पोलन ट्यूब जो है वो ओव्यूल जो है उसके भीतर चाहे पोरोगेमी से आए, चाहे चेलेजोगेमी से आए, चाहे मीजोगेमी से आए, लेकिन जो एम्ब्रियो सेक जो है ना, उसके अंदर हमेशा ही जो प्रवेश करेगी वो एग एपरेटस वाला भाग है, ये एग एपरेटस वाले भाग से ही प्रवेश करेगी। और एग, एग एपरेटस वाले भाग के अंदर हमने पहले ही पढ़ा था कि एग एपरेटस या अंड उपकरण जो होता है वो किससे मिलकर के बना होता है, दो सहायक कोशिका और एक एग सेल से मिलकर के बना होता है। तो इस एग सेल के सा-, साइड में जो सहायक कोशिका है उसमें से एक सहायक कोशिका नष्ट हो जाती है और नष्ट हुई सहायक कोशिका से पोलन ट्यूब एम्ब्रियो सेक के अंदर प्रवेश कर जाती है। अब यहाँ तक हम पहुँच गए कि पोलन ट्यूब जो है वो किसमें पहुँच गई, एम्ब्रियो सेक के अंदर पहुँच गई। ये रहा एम्ब्रियो सेक और पोलन ट्यूब ने पहुँच के यहाँ पर क्या कर दिया, दो मेल गैमेट जो पीछे पीछे आ रहे थे, हमने बात की थी ग्रीन कलर की, वो दोनों जो हैं ये मेल गैमेट्स यहाँ पर इसने छोड़ दिए, दो मेल गैमेट्स। अब इन दो मेल गैमेट्स का फ्यूचर क्या है, भविष्य क्या है, इसमें से जो एक मेल गैमेट्स हैं वो एक सेल की तरफ जाएगा और एक मेल गैमेट जो है वो जो सेकेंडरी न्यूक्लियस बना हुआ है, जो डिप्लॉयड होता है, जो ध्रुवीय केंद्रकों से मिलकर के बना होता है, उसकी तरफ जाएगा। इसको आप इससे समझिए कि जो सेकेंडरी न्यूक्लियस जो है ना वो होता है टू एन डिप्लॉयड, तो उसके साथ एक मेल गैमेट्स जाएगा और एक मेल गैमेट जाकर के थ्री एन यानी कि त्रिगुणित भ्रूणपोष का निर्माण कर लेगा। ये थ्री एन हुआ है ना, यानी कि two N plus three N, तो थ्री एन इसको बोलते हैं त्रिसंयोजन या त्रिसंलयन। तो यहां तो हो गया त्रिसंयोजन या त्रिसंलयन। और एक जो एग है, एग की तरफ जाएगा और एग की तरफ जाकर के और एक मेल गैमेट्स जो टू एन यानी कि डिप्लॉइड जाइगोट या युग्मनज का निर्माण कर लेगा। एग के साथ फ्यूज होकर के गैमेट्स जो टू एन जाइगोट बनाता है, यह वास्तव में निषेचन है। इसे कहते हैं वास्तविक या ट्रू Frtilization. तो निषेचन की प्रक्रिया या संयोग होने की प्रक्रिया, मेल गैमेट्स, दोनों मेल गैमेट्स ने संयोग किया है, अर्थात दो बार निषेचन हुआ, तो इसे हम डबल Frtilization कहते हैं, द्विनिषेचन। और तीन का यहां संयोग हुआ त्रिसंलयन, तो डबल Frtilization और त्रिसंयोजन, या हम कह दें द्विनिषेचन तथा त्रिसंलयन Angiosperm के अंदर विशेष करेक्टर आ गया है। जो यूनिवर्सल करेक्टर है Angiosperm का, त्रिशल्यन और द्विनिषेचन। तो द्विनिषेचन तथा त्रिशल्यन का पाया जाना एंजियोस्पर्म का मुख्य करेक्टर है। और इस जो द्विनिषेचन और त्रिशल्यन जो पाया जाता है उसके अंदर टोटल मिलाकर के कितने केंद्रक भाग ले रहे हैं? पांच केंद्रक। कौन कौन से? एक दो केंद्रक तो द्वितीय के, द्वितीय केंद्रक जो है उसमें टू एन हो गया, उसके साथ एक मेल गैमेट्स, तो तीन तो ये हो गए, और एक और मेल गैमेट्स एक और मिलकर के टू ये हो गए, तो three N two N equal to five N. तो टोटल मिलाकर के कितने केंद्रकों ने भाग लिया? पांच केंद्रकों ने। अर्थात एक एंजियोस्पर्म के कंप्लीट निषेचन के अंदर द्विनिषेचन तथा त्रिशल्यन की प्रक्रिया होती है और उसमें कुल मिलाकर के कितने केंद्रक भाग लेते हैं? पांच केंद्रक भाग लेते हैं। इस प्रकार एक एंजियोस्पर्म के अंदर निषेचन की प्रक्रिया जो होती है वो पूर्ण होती है। Thank you.